दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं कि नवजात शिशुओं को लंबी उम्र और बेहतर स्वास्थ्य प्रदान करती हैं मां षष्ठी देवी। छठ व्रत पर करते हैं इनकी विशेष ढंग से पूजा पाठ अभ्यर्चना। धर्म शास्त्रों के अनुसार षष्ठी देवी प्रमुख मातृशक्तियों का ही अंश स्वरूप है। ब्रह्म वैवर्त पुराण के प्रकृति खंड के अनुसार परमात्मा ने सृष्टि की रचना के लिए स्वयं के शरीर को दो भागों में विभक्त कर लिया। दक्षिण भाग से पुरुष तथा वाम भाग से स्त्री प्रकृति का जन्म हुआ। यहाँ प्रकृति शब्द की व्याख्या इस प्रकार की गई है: प्र अर्थात सत्वगुण, क्री अर्थात रजोगुण एवं ति अर्थात तमोगुण। त्रिगुणात्म स्वरूपा या सर्वशक्ति समन्विता प्रधान सृष्टि करने प्रकृतिस्तेन कथ्यते। उपयुक्त पुराण के अनुसार सृष्टि की अधिष्ठात्री यही प्रकृति देवी स्वयं को पांच भागों में विभक्त करती हैं: दुर्गा, राधा, लक्ष्मी, सरस्वती और सावित्री। ये पांच देवियां पूर्णतम प्रकृति कहलाती हैं। मार्कंडेय पुराण के अनुसार स्त्रियः समत्साह स्त्रियः समस्ताः सकला जगत्सु। प्रकृति के एक प्रधान अंश को देवसेना कहते हैं, जो सबसे श्रेष्ठ मातृका मानी जाती हैं। ये समस्त लोगों के बालकों की रक्षिका देवी हैं। प्रकृति का छठा अंश होने के कारण इन देवी को ही षष्ठी देवी कहा गया है। आपको बता दें, लिखा है कि षष्ठांशा प्रकृतिर्य याच साचा षष्ठी प्रकृतिता। षष्ठी प्रकृतिता बालकाधिष्ठात्री देवी विष्णुमाया च बालदा। आयु प्रदा च बालानाम धात्री रक्षण कारिणी सततम शिशु पाश्रवस्था योगे न सिद्धि योगिनी। यह षष्ठी देवी नवरात्र, यह षष्ठी देवी नवजात शिशुओं की रक्षा करती हैं तथा उन्हें आरोग्य एवं दीर्घायु प्रदान करती हैं। इन षष्ठी देवी का पूजन ही कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को किया जाता है। छठ मैया ने किया था चमत्कार। आपको बता दें कि श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार स्वयंभुव मनु के पुत्र राजा प्रियंवद को अधिक समय बीत जाने के बाद कोई संतान उत्पन्न नहीं हुई थी। तब महर्षि कश्यप ने पुत्रेष्टि यज्ञ कराकर उनकी पत्नी को पत्नी को चरु मतलब प्रसाद दिया, जिससे गर्भ तो ठहर गया किंतु मृत पुत्र उत्पन्न हुआ। प्रियंवद उस समय प्रियव्रत उस मृत बालक को लेकर श्मशान गए। पुत्र वियोग में प्रियव्रत ने भी प्राण त्यागने का प्रयास किया। ठीक उसी समय मणि के समान विमान पर षष्ठी देवी वहां आ पहुंचे। मृत बालक को भूमि पर रखकर राजा ने उस देवी को प्रणाम किया और पूछा, हे सुब्रते, आप कौन हैं? देवी ने आगे कहा, तुम मेरा पूजन करो और अन्य लोगों से भी कराओ। इस प्रकार कहकर देवी षष्ठी ने उस बालक को उठा लिया और खेल खेल में उस बालक को जीवित कर दिया। राजा ने उसी दिन घर जाकर बड़े उत्साह से नियम पूर्वक षष्ठी देवी की पूजा संपन्न की। चूंकि यह पूजा कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को की गई थी, अतः इस विधि को षष्ठी देवी षष्ठी देवी का व्रत होने लगा। सीता और द्रौपदी ने भी छठ की पूजा की थी। शास्त्रों के अनुसार, मान्यता के अनुसार भगवान श्री राम के वनवास से लौटने पर राम और सीता ने कार्तिक शुक्ल षष्ठी के दिन उपवास रखकर भगवान सूर्य की आराधना की और सप्तमी के दिन व्रत पूर्ण किया। पवित्र सरयू के तट पर राम सीता के इस अनुष्ठान से प्रसन्न होकर भगवान सूर्यदेव ने उन्हें आशीर्वाद दिया था। आपको बता दें कि एक अन्य मान्यता के अनुसार भी जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हारकर जंगल जंगल भटक रहे थे, तब इस दुर्दशा से छुटकारा पाने के लिए द्रौपदी ने सूर्यदेव की विधिवत आराधना की और छठ व्रत किया। इस व्रत को करने के बाद पांडवों को अपना खोया हुआ वैभव पुनः प्राप्त हो गया। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए नमस्कार।